हेलो एवरिवान आज हम आपके लिए कास्ट अवे मूवी को एक्सप्लेइन करने वाले हैं जो 2000 में रिलीज हुई है इस मूवी की IMDb रेटिंग 7.8 आउट आफ टैन है और 89 परसंट गूगल यूजर्स ने इसे लाइक किया है ये मूवी एक ऐसे शक्स पर आधारित है जो प आपको बहुत मौटिवेट करेगी इसलिए विडियो को लास तक देखेगा तो जल्दी से हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे ताकि आप हमारी विडियो से इस बहुत कर सके आपका sólo करना मुवी की शुरुवात 1995 से होती है और हमें चक नोलेंड को दिखाया जाता है जो FedEx में Systems Analyst Executive है इसी सिलसले में उसे पूरी दुनिया में ट्रेवल करना पड़ता है चक अपनी गर्फरंड कैली के साथ Memphis Tennessee में रहता है चक जब अपनी फैमली के साथ डिनर कर रहा था तभी उसे बताया जाता है कि उसे काम के सिलसले में जल्दी मलेशया जाना पड़ेगा चक जब वहां से निकल रहा था तो उसकी गर्फरंड कैली उसे एक वाच गिफ्ट करती है जिसमें कैली का एक फोटो लगा हुआ था कैली उसे एरपोर्ट पर ड्रॉप करके चक की गाड़ी अपने साथ ले जाती है और चक फैडेक्स के प्लेन में बैठ कर मलेशया के लिए निकल जाता है जिस प्लेन में वो लोग सफर कर रहे थे वो प्लेन कुछ देर बाद ए चक अपनी जान बचा लेता है लेकिन उस राफ्ट में चड़ने के बाद चक बेहोश हो जाता है सुबा जब चक को होश आता है तो वो खुद को एक आइलेंड के पास पाता है इस आयलेंड पर चक को दूर दूर तक कोई नजर नहीं आता क्योंकि यह आईलेंड समुद्र तत से बहुत दूर होता है इस वज़ा से वहाँ से कोई शिप भी नहीं गुजरता है और चक को यहाँ पर मदद मिलना बहुती ज़्यादा मुश्किल होता है चक को FedEx का जो भी पैकेज मिलता है वो उसे अपने पास जमा कर लेता है और वहाँ पर मदद ढूरने की कोशिश करता है लेकिन कुछ देर बाद धकार कर वो हेल्प का एक साइन बनाता है पानी के साथ जो भी FedEx का पैकेज वहाँ आता है चक उसे अपने पास जमा कर लेता है मदद ढूरने की बहुत कोशिश करने के बाद चक एक जगा उचाई पर चड़ जाता है ताकि उसे दूर से आते हुए शिप दिख सके लेकिन चक के बहुत देर देखने के बाद भी उसे दूर दूर तक कोई शिप नहीं मिलता चक उसे पानी से बाहर निकाल लेता है उसके जूते अपने पैरों में डाल कर चक उस लाश को दफना देता है चक को अब वहां रहते हुए बहुत दिन बीच जाते हैं एक रात में जब वो समुद्र तत के पास होता है तभी उसे दूर एक शिप दिखाई देता है अगले दिन उसी inflatable raft की मदद से वो उस island से निकलने की कोशिश करता है लेकिन लहरे उसे थपड मार के फिर से वो ही तत पर पहुचा देती है उन लहरों की वज़ा से वो पानी में गिर जाता है और उसकी टांग जकमी हो जाती है उसकी टांग से बहुत खून निकल रहा था इसलिए चक उस पर कपड़ा बानता है अब चक को समझ आ जाता है कि यहाँ पर रहना बहुती ज़्यदा मुश्किल है इसलिए वो उन FedEx के package उसको खोलने लगता है एक package में उसे skating shoes मिलते हैं जिनके नीचे blades लगी हुई थी उन shoes को वो बहुत सारी चीज़ों के लिए इस्तिमाल करता है उनी shoes से वो नारियल तोड़ता है और उनी shoes से वो सारी चीज़ें भी काड़ता है एक package पर उसे butterfly का निशान बना हुआ मिलता है उस package को वो नहीं खोलता अब चक ने सारी problems को solve कर लिया था अब सिर्फ उसे आग जलाना भाकी था जिसके लिए उसे बहुत मेहनत करनी पड़ती है आग जलाते जलाते उसका हाथ जखमी हो जाता है उसके हाथ से खून निकल रहा था तबी उसे package जिसमें एक ball मिलता है उसी खून से सने हुए हाथ में वो उस बॉल को ले लेता है उस बॉल पर भी खून लग जाता है चक के पास कोई कम नहीं था इसलिए वो उस खून में एक चहरा बना देता है और उस बॉल का नाम वो विलसन रखता है और उसी बॉल के साथ वो बातें करने लगता है चक आग जलाने के लिए बहुत महनत करता है बहुत देर तक कोशिश करते रहने के बाद चक आग जलाने में काम्याब हो जाता है और आग जलते ही चक की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता वो खुशी से जूम उठता है अब चक ने सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लिया था अब उसे इस आइलेंड पर रहते रहते बहुत टाइम बीच जाता है अब उसके लिए सिर्फ एक प्रॉब्लम थी कि उसे इस आइलेंड से बाहर निकलना था इसके लिए वो सारी प्लैनिंग करता है लेकिन आइलेंड से बाहर नहीं निकल पाता देखते देखते चार साल बीच जाते हैं चक अभी भी इस आइलेंड पर जिंदा होता है अभी भी उसने हिम्मत नहीं हारी थी उसके बड़े बाल होते हैं और बहुती लंबी दारी होती है वो अभी भी इस आइलेंड पर बहुत मुश्किल से सर्वाइव कर रहा था एक दिन चक को आइलेंड पर एक पोटेबल टॉयलेट का कुछ रैकेज मिलता है उसे देखकर चक के दिमाग में एक आइडिया आता है वो बहुत सारी लकडी को जमा करता है उसके पास जो भी सामान मोजूद था उसकी मदद से वो एक राफ्ट बनाना स्टार्ट कर देता है उस टॉयलेट रैकेज को वो सेल की तरह इस्तिमाल करता है बहुत दिनों तक दिन रात कड़ी महनत करने के बाद चक एक राफ्ट बनाने में काम्याब हो जाता है लेकिन इतना टाइम गुजरने के बाद भी चक ने उस बटल फ्राइ सिंबल वाले पैकेज को अपने पास संभाल के रखा था वो उसे भी राफ्ट में डाल देता है और वहाँ पर एक बड़े पथर पर वो लिख देता है कि चक नोलंड यहाँ पर पंदरा सो दिनों तक जिन्दा रहा है अब मैं यहाँ से जा रहा हूँ अगर मैं घर पहुचा तो ठीक है अगर नहीं पहुचा तो कैली से कहना कि चक तुम्हें बहुत प्यार करता है इसके बाद वो राफ्ट को समुद्र में डाल देता है और खुद उस पर बैठ कर निकल जाता है लहरे बहुत तेज चल रही थी लेकिन चक की हिम्मत के सामने वो लहरे कुछ नहीं कर पा रही थी चक हिम्मत नहीं हारता उन लहरों का वो मुतोड जवाब देता है और कुछ देर बाद वो उन लहरों को पार करके शांत समुद्र में पहुँच जाता है सफर करते हुए समुद्र में कच्ची मशलियां खा कर चक खुद को जिन्दा रखता है चक को अब समुद्र में चलते हुए बहुत दिन बीच जाते हैं एक रात में तूफान आता है और उसका राफ्ट तूड़ जाता है लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद भी चक हिम्मत नहीं हारता एक दिन ऐसा आता है जब उसकी तनहाई का साथी वोही वाली बॉल्सन भी पानी में गिर जाता है चक जब ये देखता है तो उसे बहुत दुख होता है वो विल्सन को वापस लाने की कोशिश करता है लेकिन नाकाम हो जाता है विल्सन को वापस लाने की कोशिश करते करते जब चक ठक जाता है तो वो वापस राफ्ट पर आ जाता है और बहुत जोर से रोता है विल्सन की जिदाई से चक को बहुत तकलीफ होती है एक दिन जब वो अपने राप्ट पर सो रहा था तबी उसके सामने से एक बहुत बड़ा कार्गो शिप गुजरता है चक उसकी तरफ अपना हाथ दिखाता है वो अब बहुत कमजोर हो चुका था वो कार्गो शिप उसे देख लेता है और चक को रेस्क्यू कर लेता है यहां सीन कैली की तरफ मुड़ता है कैली ने अब किसी और के साथ शादी कर ली थी और उसकी एक बेटी भी होती है एक दिन कैली को कॉल आता है उसे जब पता चलता है कि चक अभी भी जिन्दा है तो वो गिर कर बेहोश हो जाती है चक को सभी लोग उने मुर्दा घोशित कर दिया था लेकिन अब अचानक जब चक वापस आ जाता है तो सब लोग बहुत ज़दा खुश हो जाते हैं और चक के वेलकम में एक पार्टी और्गनाइज करते हैं सभी लोग चक को एक हीरो मान रहे थे लेकिन चक अभी भी कैली से प्यार करता था इसलिए वो कैली से मिलने उसके घर पे चला जाता है कैली के दिल में भी चक के लिए अभी भी उतना प्यार था, वो चक को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और उसे गले लगा लेती है ये दोनों बहुत देर तक एक दूसरे से बातें करते हैं, अपनी पुरानी यादों को ताजा करते हैं, लेकिन तबी चक को पता चलता है कि कैली की अब शादी हो चुकी है और उसकी एक बेटी भी है, कैली चक को गिराज में लेकर जाती है, जहांपर उसने अभी भी चक की ग पारसल को उसके एडरस पर डिलिवर करने चला जाता है लेकिन उस घर में चक को कोई नहीं मिलता इसलिए चक उस पारसल पर एक नोट लिखता है जिसमें वो लिखता है कि इस पैकेट ने मेरी जान बचाई इसके बाद वो उस पारसल को वहीं रखके वापस चला जाता है लेक चक उसकी ट्रक के पीछे वही बटरफलाई का सिंबल देखता है यानि वो पारसल उसी लड़की का होता है अब चक उन रास्तों की तरफ देखकर ये डिसाइड करता है कि उसे किस डिरेक्शन में जाना है उस लड़की के रास्ते की तरफ देखकर चक स्माइल करता है और इसी बिल्कुल अकेले पड़ जाता है उसकी मदद के लिए कोई नहीं आता सब लोग अपने हाथ खड़े कर देते हैं बस उस वक्त इनसान को सिर्फ एक ही चीज उस मुश्किल से बाहर निकालती है और वो है खुद पर भरोसा जिस इनसान को खुद पर भरोसा होता है वो चक की तरह मुश्किल से मुश्किल सिचुएशन से भी बाहर आने में काम्याब हो जाता है इसलिए कभी भी अपने आप पर कम भरोसा मत कीजिए आज के लिए बस इतना ही इस वीडियो को लास तक देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत शुक्रिया मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू, टेक केर और गुडबाई